कि फाइनली हमारे पापड बन चुके हैं यह लास्ट लोई रह गई है अब यह हम सुखाने जा रहे हैं आज हवा तेज है इस तक्ता में थोड़ा टाइम लग रहा है लुग है यह देखो चार पाई पर अच्छे से सूख रहे हैं धूप में काफी सारे पापड बने आज हंड्रेड होंगे हंड्रेड और यह इनको डालने का तरीका है आज फोड़ी हवा तेज है वहना बहुत अच्छे से पढ़ जाते हैं पापड़ी ऐसे डाल दिया आराम से और यह चूट रहा है यह तरीका है डालने का पापड सुखाने के लिए अब और ट्राइ कर देते हैं आप समझ जाएंगे कैसे डालने चाहिए आज हमारे पापड बन गए अब यह आज और कल दूप में सूखेंगे और यह हमारे पापड बन के तयार हैं अब इन्हें हम स्राई कर सकते हैं तेल में और यह चटपटे पापड बनाए हमने नमा काली मच डाल के इन्हें हम ब्रत्वें भी खा सकते हैं और वैसे भी चाय के साथ कितने सुन्दर पापड बने एक दम कि अ कि अ कि अ are you की लिए